प्राजनीत का अपराधियों का राजनीती करना या अपराधियों का राजनीती करना यह दोनों हुए और लोग सदनों में पहुंच गए फिरेन शाही को कम से कम सो गोलिया मारी जिए उसमाटम में इंट्री एक जुच चाहद एक सुद्दस दिखारी गए गए ती एक फॉर्टी सेवन का भी मैंने किताब में वर्चस में इसका जिकर किया है कि मेरा काम कर दो शाही को मार दो हम तुम्हें एक नहीं दो दे जाएंगे ऐसा है बंत्री जी पहचान तो रहो नहीं क्या है आप नहीं करा पाओगे तो मैं अभी गोरगपुर में इसको एक मैगजीन चलाओंगा पंद्रभीस गिर जाएंगे यह सब अपने आपट जाएं काउंटर बड़ा नाम बन रहा है और जिस तरीके कि ने बाबात से देखी कि हत्या कि मुंबई अंडर वर्ल्ड पर राज करने की को से को सब्सक्राइब योग यादे इतना थगर होते हैं तो पहले ब्रेतर हो सकती थी ने हो सकती नमस्कार स्वागत है आप सभी का अन्वेफ निउस पर मैं हूँ आपके साथ रोहित नब्बे का दशक और उत्तर प्रदेश में गुंडा राज माफिया राज और जिस तरीके से बाहुबलियों का कबजा था उस सब जानते हैं राजनीती का अपराधी करल भी खुब ऐसे मैं अब उन सब को लेकर आज एक ऐसी सक्सिस्त में बात करने जा रहा हूँ जिन्हों ने बहुत करीब से देखा उनके खिलाफ एक्षन लिया ऐसे माफियों की कमर तोड़ी स्टीफ जब बनी तो उसके फाउंडर मेंबर रहे श्री प्रिकास सुकला के इंकाउंटर मे शांबल रहे और नाम उनका है राजीस पांडर जी बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका इन्विफ नियुस पर बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-धन्यवाद सर सबसे पहले सवाल जब आपका सिलसला सुरू करूं रेटार्मेंट की बात की जिन्दगी चल कैसे रही थो जो एक्सप्रेसवेज जैसे आप जानते हैं कि हमारे मानई मुक्मिंधी जी उक्तिंव बडार को मैं धनमंत्री प्रिदेश को थतार मत्री जी इकस अ अगर्ल, फिर पुर्वानचल एकस्प्रैश फिर बुंडेलिकंद एकस्प्रैश गांग्ञ एक्सप्रैश एक कोने से एक कोने तक जोड़ने के लिए एकस्प्रैश वे सब बनी और मैं इन सारी एकस्पेस्पेस का नोडल अलफ सब हूँ यूपिडान इतनु वह है अपना जो जैसे पहले आफिस आना जाना यह आफिस का काम सिक्यूर्टी का बहुत धिर सारा काम और जो पोस्ट एक्सिडेंट जितने मेजर्स होते हैं उन सब को कौर्डिनेट कर ना उनको देखना और एक कमेटी बनी है सुप्रीम कोड की सुप्रीम कोड कमेटी और रूट सेफटी उसके तमाम मानक हैं उसके तमाम प्रो फार्मा हैं एकसिडेंट का होना या फिर यूँ कहें कि जो रूड इंजिनिन से रिलेटेट अगर कोई बात है या ब्लेक करना कि कहां बार बार एकसिडेंट हो रहे हैं तो इन सब का उसका जवाब बनाना संबंधित को इसके बारे में बताना उसको रेक्टिफाई करना ताकि पबलिक आराम से एक्सप्रेस बेस पर सफर कर सके उसके अलावा आप जानते हैं मेरा अपना एक क्राइम का सिर्फ घटनाएं बताना ही मेरा काम नहीं है, लोग अपिक्षा करते हैं कि जो घटनाएं हम बता रहे हैं, क्या उससे बचा जा सकता था, क्या साफधानी हो सकती थी, किसकी गलती थी, इवेन अगर किसी में पुलिस की गलती थी, तो वो मैंने बहुत ही साफ सुथरे तरीके स पुलिस की गलतीयों को भी इंगित करता हूँ मैं, ऐसे ही साफ सुथरे तरीके से आपने एक किताब भी लिखती हैं, वर्चस, अक्सर जब किताबें लिखी जाती हैं, फिल्में बनती हैं, तो नामों को बदल दिया जाता है, काल्पनिक कर दिया जाता है, डर भी किसी को हो होता है कि भाई धंकियां आ जाएंगे अगर किसी का नाम है, आपने वर्चस तो लिखी तो एक एक नाम आपने जिक्र किया, वो चाहे लाल जी टरंजन जी का हो, चाहे वो साक्षी महराज का हो, या फिर किसी का भी नाम, आपने इतने साफ तोर पर कैसे हर कुछ पहली बात तो याद रखा और क्या डर नहीं लगा लिखते वक्ति के सब चीजें? लोगों को आप ये कहें किसाब आप गेस लगाईए, क्यों गेस लगाएं भई? हम जब किसी चीज का फर्स्ट हर्न एकाउंट आपको बता रहे हैं, या लिख रहे हैं, या आपके समख्ष प्रस्तूत कर रहे हैं, या अपने जो रीडर हैं, अपने जो पढ़ने वाले हैं उनको दे रहे हैं, तो छिपाना क्या है इसमें? हमने कभी इस बारे में सोचा नहीं, किताब आने के बाद जरूर कई लोगों ने कहा है किसाब ये आप तो सब्ता नाम आपने आईसस लिखा है, जिस समय आई थे उसमें कुछ लोग समवधानिक पतों पे थे, जिस समय मैं और किताब आए हुए भी बहुत दिन हो गया, और तीन साल पहले ये जो सारे फैक्स मैंने किताब में लिखे हैं, अपने किसागोई की एपीसोड में, एपीसोड छे से चबबिस तक शिप्रकास के ऑपरेशन का था, उसमें भी सब चीजें, इस सारी चीजें मैंने उसमें बिल्कुल, कभी किसी ने आपती नहीं कि, बिल्कुल, शिप्रकास पर आते हैं लेकिन उसकी सुरुवात करते हैं नब्बे के दसक से, नब्बे का दसक यूपी और बिहार, गुंडा राज, और राजनितिक गठचूड का क्या ये तालमेल था, तोड़ा समझाएंगा, दे नहीं थे, वो दशक था जब आपको यहां जो हर घर में सीसी टीवी लगे हुए हैं, वो सीसी टीवी नहीं थे, वीवेशना के लिए आधनी उपकरण नहीं थे, फॉरेंसिक्स का इस्तमाल वीवेशना में नहीं होता था, इसका फाइदा लोगों ने उठाया, असी के लोगों का इस्तेमाल, जैसे आप कहते हैं, बूथ लूटना, बूथ लूटने में, बूथ कबजा करने में, मत पत्र खराब करने में, मत पेटियों में स्याही डालने में, यह घटनाएं बड़ी सामान नहीं हुआ करती थे, और जिस परपस से या जिस वजह से, उन लोगो को लगाया गया है कि आप 10 बूथ आप देखेंगे, 15 बूथ आप देखेंगे, 50 बूथ आप देखेंगे, और वो successful हो गया, तो उन्हें यह लगा कि हम इनके लिए काम कर रहे हैं, हम इनको जिता रहे हैं, यह काम तो मैं अपने लिए भी कर सकता हूं, और उसी दशक में एक लिस्ट है, अगर आप इनके अपराधी कितिहास को देखेंगे, तो सब 90 का अपराधी कितिहास है, कारण यह था, मारा गया किसी को, एसीड में जलाया गया, आखें फोड़ दी गई, खुलेयाम सड़क पर गोलियों से चलनी कर दिया गया, लेकिन उस समय जैसे मकदमा नहीं पाते थे, या तो कंप्रोमाइज हुए, या फिर उन्हें मार दिया, गवाहों के मर्डर की संख्या अगर आप देखेंगे, तो इतनी बड़ी है, इन लोगों से संबंधित गवाहों की, कि एक आतंग का वातावरन था, और दस-दस, बीस, बीस, पचीस, पचीस वो जो फाइल और तारीक, उन पर कोई रुकावट हुई कि तारीक दर तारीक वाला जो एक बड़ा फेमस वाक के चलता है, तो उसमें भी कोई कमी नहीं आई, और फिर ये लोग विधान सभाओं में पहुँचे, संसद में पहुँचे, और किसका किसका नाम लिया जाए, उस जमाने में जो दूसरों के लिए बूत कैप्चिरिंग करते थे, वो खुद एलेक्शन लड़ने लगे, तो ये वही दशक है जो जिसमें राजनीत का अपराधी करन, या अपराधियों का राजनीती करन, ये दोनों हुए और लोग सदनों में पहुँच गए, जिनें हम कहते हैं कि हमारे भाग्य निर्माता हैं या हमारे लिए विधी विधान लिखते हैं, उसमें वो पार्टिसिपेट करने लेगे, ये वही दशक था, अब आते हैं फिर जिस पर वर्चस्त वाई, स्रीप्रकास सुकला, कैसा था ये गैंगेस्टर, देखी गैंगेस्टर तो ये इसके काम करने का बिलकुल अलग तरीका था, कि वो तीन इसके पास हमेशा गैंग मेंबर तीन रहे, लोगों को धमका के, धमकी भी ऐसी इस तरह से देता था कि लोग घबरा के उसे पैसे दे देते थे थे, उसकी बात मान लेते थे, लेकिन उसके मन में भी राजनायती क लडे थे उसको यह लगता था कि यह सब करके एक दिन हम एलेक्शन लड़ेंगे और हम भी विधान साभा में होचेंगे जैसे बाकी 90 के दशक में लोगों ने किया था वही इसके दिमाग में था और उसने उस समय जैसे बड़ा क्रूर था बहुत क्रूर था एक गोली में जो क प्राम होसकता है उसके लिए डेल सो दो सो गोलियां मारता था जैसे विरेण शाही बहुत बड़े पुर्वांचल के अपराधिक नेता थे पुर्वांचल ते अर्षंकल तेवारी और विरेण शाही की जो दुश्मनी हे वो जग-जाहर थे पूर्वी उत्तर प्रदेश से पैदा की हुई थी कहा ये भी जाता है कि तत्कालीन मुख्यमंत्री स्वर्गेश्वी वीर भादूर सिंग जी ने जो गुंडा एक्ट विधान सभा में पास कराया आज भी चल रहा है बड़ा एफेक्टिव है वो इनहीं दोनों लोगों के गैंगों को कमजोर करने के लिए प्रभाव को कम करने के लिए गुंडा एक्ट वो ले आये थे तो उनको जब मारा लखनव में आप समझे दिन में 11 बजी की बात है तीस मार्च का दिन था उस दिन रिजल्ट दे था पास में एक स्कूल था जिसमें रिजल्ट लेने चोटे बच्चों का स्कूल था दो ड़ के वापस आ रहा था और वहां बीच सडक पर विरेन शाही को कम से कम सो गोलियां मारी गए थी पोसमाटम में इंट्री एक्जिट शायद 110 दिखाई गए थी और इतने लोग देख रहे थी पिस्टल से स्टेन से पैरों से उसको उसकी बाड़ी को उलटके आखों में पांच गुरता बहुत था और कोई ऐसाँ था कि चोरी से कोई कह रहा है चुपके से कह रहाँ जल्दी में कर रहा है ऐसा कुछ नहीं खोबित मिनांद से पांच गोलियां बाएं आँए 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 पांच जो हैं पांच या दस दाहिनी तरफ यह कन्फूजन हो गया कि ह इसको भी मार सकता है, तो फिर तो उसकी जैसे है, दुकान चल पड़ी, जिसको फोन कर दिया, उसने पैसा दे दी, तो बहुत कम समय में बहुत लंबी पहुंच वाला, बिहार में कितनी बड़ी-बड़ी हत्या हैं कि, बिरिज बिहारी प्रशाद की जिस तरह हत्या की उसने, वहां जो इंद्रा गानी इंस्ट्टूट है, उसको केमपस में, वो तो मतलब उसके बारे में सोच लिजे आप तो अधावत थी, श्री प्रकास के? देखे, अधावत उसकी गोरकपुर में, वहां मंडली रेल्वे कार्याले हैं, और वहां पर टेंडर निकलते हैं, उसका कैच्मेंट एरिया बिहार का है, उत्रप्रदेश और बिहार के जो रेल्वे से संबंदित कंस्ट्रक्शन हैं, बाक तो टेंडर के फार्म जो लोग ले जा रहे हैं, उनको एक-एक को गिनना, जो जमा करने आ रहे हैं, उनको एक-एक को गिनना, बिना उनकी मर्जी की कोई टेंडर का फार्म नहीं जमा कर सकता था, सूरजभान पतना जो मकामा का रहने वाला था, वो भी क्योंकि वो रेल ला उनके लोग, तो उनको ये दोनों मिलके घुसने नहीं देते थे, अदावत का ये आलम था कि वो अगर इनके आदमी दिखाई भी पड़ जाए, या बाहरी कोई भी दिखाई पड़ जाए, तो उसे घसीट के लिए के फॉर्म छीन लिए, और कोई डाउट हुआ तो मार भी द लगातार दसियों साल तक नितीज जी थे, रामविलास पासवान जी थे, और बहुत से लोग वहां रेल्वे मिनिस्टर लालु यादव जी थे, तो सूरजभान ने सूचा कि रेल्वे ये इलाका हमारा, काम हमको कराना है, मंत्री हमारा, और हम यहां आते हैं तो इन दोनों में से कोई नों को यह कह देता, ठीक है, दस परसंट दीजी हमको, आप काम ले जाएए, बिल ले आएगा हम साइन कर देंगे, तो हम क्यों इनको पैसा देंगे, तो बार-बार के इस तरह की बातों से वो आजे जा गया और इसी बीच में हर्शंकर तिवारी की अदावट व आत्याय की थी, तो सूरजभान को यह पता लगा कि हाँ इस लड़के में दम है, वो हर्शंकर तिवारी के पास रहा करता था, उससे बातचीत की, और फिर वो जैसे बिजनस डील है कि अगर हमको मिल गया तो हम पांट्रेक्ट तो इतना पैसा तुमको दे देंगे, या इतन लकाश, तो उस अदावट की वज़े से फिर मैं तब तक मार दूँगा आप तक, इसके पहले एक बार उसने बहुत सीरियस कूशिश की थी, एक एक फॉर्टी से फायर किया था, चलती हुई गाड़ी पे फायर किया था विरेंचाही के, उनका गनर मारा गया था, उन्हें दो तीन गोली लगी थी, लेकिन भच गया था, तो किसके एक फॉर्टी सेवन इन लोग के पास कहा से आ गया इन माफशाओं के पास, देखे एक फॉर्टी सेवन का भी मैंने किताब में वर्चस में इसका जिकर किया है, कि एक पुरूलिया ड्रॉफ हुआ था अगर आपको कि पुरूलिया के उपर एक फॉर्टी सेवन किसी विमान से गिराए गए थे, सी बिया ने बहुत लंबी उसकी जाज की थी, उसमें कुछ लोग पकड़े भी गए, फिर उसमें से सजा भी हुई, छूटे भी, तो वो जहां जहां गिरे थे, सब रिकवर नहीं हुए, 50% से ज्यादा रिकवर नहीं हो पाए थे, जिसके जिसके पास थी, तो वहां के बाहुबली उनसे या तो खरीद लिया करते थे, अमार के उनसे छीन लिया करते थे, सूरज भान के पास ये पुरूलिया डॉप की, एक फॉर्टी सेवन, तीन, चार, पाँच, जो भी हुई, वो दादा कहता था ये सूरज भान को, कि दादा हमें एक एक फॉर्टी सेवन दिला दो, तो उनका ठीक है मेरा काम कर दो, शाही को मार दो, हम तुम्हें एक नहीं दो दे दे देंगे, पहली अटेम्ट में फेल हो गया, उसना का चलिए मैंने कोशिश तुकी दिखे, मुकदर उसका बच गया, एक दे देजिये, लेकिन तब वो सुरज भान नहीं माने, लेकिन बाद में दो दी गई, एक आनंद पांड़े के पास से बरामत हुई थी, दूसरी इसके पास थी, तो शेह किसकी मिले थी, मतलब इतना स्रीप्रिकास कैसे बढ़ गया, आपने जिकर किया उन नामों का, कि उनके दम पर स्रीप्रिकास इतना आगे बढ़ता गया, नहीं, मैंने बताया नहीं कि दीखे, शुरुआत में जब गोरगपुर तक्सीमी था, तब भरशंकर के वारी का वरधर्स उसके उपर था, फिर एक नेता थे अमरमनी त्रिपाठी आप, उनको भी तो इसी स्तरह से एक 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 करके, वो अच्छा उसका नाम इतना हो गया था, कि वो जिसकी से फोन कर दे, कि हमारा ये काम है, तो फिर दौर के उसका काम कराते थे लोग, तो यही वो लोग थे जो उसको राजनेतिक गरूप से अगर उसे कोई काम पढ़ गया है, चुँकि खुद भी उसके अंदर ये कीडे चलने लेगे थे कि हमें विधायक होना है, और उसी को खुद नहीं, उसने तो इतनी कंस्ट्वेंसी में हमारे कंडिडेट खड़े होंगे, और सूरजभान अपने हां बिहार में इतने और उस जमाने में ये संबलित सरकारों का चलन था, क तो ये अंदाज इन लोगों ने लगाया कि अगर हम 10-15 विधायक भी तुम अपने हां और हम अपने हां जिता ले जाते हैं, जैसा कि चलन चलता आ रहा है, तो फिर हम किसी ने किसी सरकार में पाटिसिपेट करेंगे, फिर हमारा जलवा होगा, ये उसके दिमाग में हमेशा लेकिन अमरमडी तृपाठी अगर इतना साथ दे रहे थे, तब फिर उनके घर पर खाये के 47 लेके पहुंच अइसा हुआ, उनके घर पर इसके जब पुलिस ढूरती है, तो श्री प्रकाश को ढूंड रही थी, तो इसका एक भाई था ओम प्रकाश, ओम प्रकाश को लिए जगा जब देती है, तो सब को ले आती है, शाय से पता लग जया है, उसका यह कहना था, कि मेरे भाई को केंट की पलिस थाने में बहुत मारा है वहां के सपी सीटी सर्किल आसरों बर इंस्पेक्टर ने, उनके फोन करके श्री अमरमणी को उस समय मंत्री थे कि इनका ट्रां तो उनका हाँ हो जाएगा अमर्बनी जिस तरह के नेता थे आप भी जानते हैं और वो बातों के बादशाह उनका बिल्कुल हो जाएगा धेरे-धेरे करके एक महीने हो गए ट्रांसफर कराना चाहता तो वहां के डियाईजी एसन सिंग सापका भी कि ये बहुत पीछे पड़ है उनसे का है इस तरह की बातों में वो उल्जा देता था तब तब फिर खबर उसके पास आई है कि आज पुलिस घर पे पहुच गई थी और घर में घुश के बहुत मारावं प्रकाश को उस दिन वो गुसे में नीली रंग की सीलो लेकर बैग में एक फॉटिसेवन लेकर घर में घुज गया वहां बहुत से लोग बैठे हुए थे सेंट्रल टेविल पर उसने वो बैग रख दिया चेन खोला चेन से एक फॉटिसे में निकाली और कहा कि ऐसा है मंतरी जी पहचान तो रहो नहीं क्या है आप नहीं करा पाऊगे तो मैं अभी गोरगपुर में इसक अब को समझ में आगया यह पाउन आदमी है और फिर जब तक पुलिस को सूचना मिलती तब तक वह अपना सब समेट के वसी लोगारी से वहां फरार हो गया था सवाल आप लोग पर ही उठे होंगे कि लखनव में आकर इस तरी सवाल तो उठाने वालों में कम सवाल थोड़ी उठाए वह देखे मैंने आपको बताया कि उसमें संसाधन नहीं थी उसमें मोबाइल फोन का जमाना नहीं था हमारे पास महिंद्रा के वही नीली जीपें हु को बढ़ी अच्छी गालियां तेज गालियां जो अपराधी इस्तेमाल करते थे वह अपराधियों के पास अच्छी गालियां थे हमारे पास सिर्फ जीप यह बिलकुल आएंगे स्टीफ के पढ़ने पर लेकिन उससे पहले लखनव का हजरत गंज और आर के सिंग जो बिर न रह गये हैं, ना आपके कॉंटेक्ट रह गये हैं, ना इन्फार्मर रह गये हैं, आपको किसी के बारे में पता करना है, CDR उसकी निकाल लीजिए, वो कहा गया, किसे मिला, किसे बात की, किती देर बात की, रात में किसे बात करता है, दो बजे के बात किसे बात करता है, आप एक एक चीज उसकी CDR से निकाल लेते हैं, तब ऐसा कुछ नहीं था, उसकी लोकेशन जानने का सिर्फ एक तरीका था, कि सूचना आपको कोई उसके साथ का आदमी दे, और जब आप काम करना शुरू करते हैं, सूचना है भी आती है, आज यहाँ था, आज वहाँ था, ज उसमें जाता था, कभी हजरत गन में एक Bombay Hair Cutting Saloon है, उसमें जाता था, और तमाम जगों की बाते हैं होती है, तो जैसे ही सूचना मिलती थी, कि आज देखा गया है, लखनो में, जैसे मुक्बिर ने, आप कांटेक्ट ने, या इनफॉर्मर ने, जानने वाले ने बता है, कि ये मान लिया जाता था, कि अगले दो तीन दिनों में, वो अपना शेव कराने के लिए, या बाल ठीक कराने के लिए, वो इन में कहीं आयेगा, और उस दिन भी यही सूचना था, मैं उस समय सीओ कैसरबाग था, सतेंद वीर सिंग, S.P.C.T. पश्चिमी थे, रांकेंदर सि उनके पेशकार थे, S.P.C.T. के, एक ही बिल्डिंग में सीओ कैसरबाग और S.P.C.T. का आफिस हुआ करता था, और अकसर हम दोनों लोग या शतेंद वीर सिंग साब और मैं, एक साथ ही कारयाले में बैठते थे, चाए उनके कारयाले में या हमारे कारयाले में, क्योंकि उ उसमें श्रिप्रकाश को छोड़के दूसरा कोई काम ही किसी के पास नहीं था, इतना दबाओ था, तो ऐसे ही किसी को किसी ने सूचना दी, कि आज वो आएगा, एक चक्कर लगा चुका है, आज वो शाम तक, अच्छा वो लड़कियां उसकी बड़ी भारी कमजूरी था, ह कोई किसी तरह उसको डरा के या धमका के और वी तमाम तरीके हैं अपने वश में करना, तो वो लड़कियों के चक्कर में रहा करता था, इसलिए बार बार वो उस मार्केट में जाया करता था, ऐसे ही शाम को सब लोग बैठे हुए थे, और सब वर्दी में थे, तो वर्दी तुरन निकाल के उसे साधे में हुए सब लोग एक छोटी गाड़ी थी, सातेंज बीक सिंसाब के अपनी गाड़ी थी, महारूती गाड़ी थी, उसमें हम लोग बैठे और ये तैह हुआ कि दोखो, AK47 वो हमेशा क्रिकेट वाले बैग में या बड़े बैग में रखता है, तो जो बैग वाले बड़े बैग वाले लोग दिखाई पड़ते थे, उनको रोक रोक के हम लोग चेक करते थे, इसमें क्या है, इसलिए हम लोग वह गय थे और इसी चेकिंग में वो AK47 वाला बैग मिल गया जो अपना दी मारा गया था, टूनिया राम था, मुकामा का ही र दोला, उनको लग गया कि कुछ भारी सा लग रहा है, इसमें असलाव हो सकता है, उन लोगों ने रिजिस्ट किया, फिर जब चेन खोल के, कि निकाली तो उसने चपटा मारने की कोशिश की, फिर गोली चली, इसी बीच में आर्के सिंग, अचा जब भी हम लोग चेकिंग कर आदमी उपर की तरफ रहता था कि इनकेस अगर मिली जायागा कोई, तो फिर हमारा आदमी बचेगा कैसे, सब लोग हम लोगा हाथियार लेके चलते थे, सतेन वीर सिंग साप के पास भी थी, हमारे पास भी थी, आर्के सिंग की अपनी सर्विस पिस्टल थी, सब लोग लेक चलते थे, तो उन्होंने उचाई से ये देखा कि एक आदमी से बैग छिंगने में सतेन वीर सिंग वा राजेश पांडे लगे हुए हैं, लेकिन आगे चल रहे तीन आदमी पीछे मुड के दारूल शफार दुविधायक निवासे, उसकी तरफ भागे हैं, तो इस एंटिस स्टेंट को कम सकम पाँच हजार आदमी देख रहा था, कम से कम शाम का समय था साथ, आड़ वजे का, वरि वजार थे हजरत गंध वैसे भी हैं, हमेशा वीजी मार्केट रहती है, कम सकम पांच हजार आदमी देख रहा था, तो उससे ये रश्चा कसी चल लए थी कि उसकी प्रिगर पे न जाए कि जादा नुकसान हो जाए, फिर उसमें गोली चली उसको, इस बीच में आरके सिंग ने उन तीनों का पीशा कर लिया, जल्पत की मार्केट उसे कहते हैं, पीछे की तरफ वहाँ एक छोटा सा साइकल स्टेंड पहले हुआ करता था, जिसकी बाउंडली तार से बनी हुई थी, छोटे दो रो में तार लगा हुआ था, रात का समय था, पीछे अंदेरा था, जैसे ही ये कूद के भागें हैं, ये तीनों, बैग सब के पास था, तो इन्हों ने भी, आरके सिंग ने भी कूदने की कोशिश की, लेकिन वो तार इनके पैरों में उल और फिर पिस्टल को उसकी डूरी से, कौड से उसको तोड़ा, और उसकी खनपटी पर रखके नो गोलिया मारी थी, और नया-नया मंत्री मंडल बना था, दारुल शफा के तीनों फ्लोर पे, जो विधायक मंत्री बने थे, उनकी सुरच्छा में तैनात, संतरी ड्यूटी व नहीं वो फोटो छोड के नहीं जाता था, फोटो देखिए, सबसे पहले तो जो हुजत हुई, जो सबसे पहले हम लोगों का जो टार्गेट था, त्योंकि मैंने आपको बता है, अखवार लिखने से बाज नहीं आते थे, वो लिखते थे कि साब ये रिजेक्टेड आफसर प्रदेश का सबसे बड़ा लॉट्री वेवसाही था, उसको लाटूश रोट पे दिन में पचासों गोली मारी गए थे, एक तो व्यापारी उससे बहुत नाराज था, ये शाही का होई गया था, तो ये लोगों ने कर साब फोटो इनके पास नहीं, आस तक फोटो नहीं ल जग जाते थे, तब ये पता लगा कि उसने कहा है, एगर फोटो किसी ने भी हमारी दे दी या हमें पता लग गया है, और मारा भी उसने एक फोटो बजार को, वहाँ गोलबजार या गोल मрахक्त जो गोरगपुर में है, वहँ फोटोघ्र के अट एक की थी उसने, इस शक पर कि किसी तिलक या शादी के कारिकरम में कोई जो इसका वीडियो बना था उससे फोटो मांगी गई है उसने निकाल के देने का बादा किया है बिल्कुल आएंगे कि वो फोटो जो खूब वाइरल होती है वो कहां से आई उस पर चर्चा करेंगे लेकिन अब जिस तरीके सी अब सक्सेश्फुल होना शुरू हो तो अपराद में उसको सक्सेश मिलती गई जो टार्गेट बनाए चिलाया अखवार वो रोज देखता था तो जब उसको सक्सेश किसी को भी मिलती है तो उसका मन तो बढ़ता है मन बढ़ हो गया और फिर लोग अपने काम के लिए उससे पिता हुआ करते थे मुख्यमंत्री पद के लिए उनका नाम चल रहा था ऐसे में उनकी हत्या हो गई उनका परिवार भी राजनीत में था उनका बेटा और उनकी शिकमती जी सब राजनीत में थे ऐसा कहा जाता है कि उन लोगों ने संपर्क किया शिवरकास से कि हमारे पित अधिवेदी के क्योंकि एक ही इलाके से ये लोग आते थे उनकी वज़े से ये हत्या हुई है जिन लोगों ने भी किये तो फिर यह कहते हैं कि कल्यान सिंग की सुपारी लिए सुना हम लोगों ने भी था लेकिन आधिकारिक रूप से अजरा शर्मा साहब ने अपनी कि क्यों उनको सीतापुर के क्रेनी सेंक्टर से कल्यान सिंग में बुलाया फिर उनसे कहा कि मेरे मारने की सुपारी ली गई है वो भी हतप्रव रह गए अजरा शर्मा साहब भी बहुत ही फील्ड के प्रैक्ट का लादमी थे तो उन्होंने का नहीं मैं आपको जो बता रहा और इसके लिए एक यूनिट को बनाना है आपके में पोस्टिंग कर रहा हूं दुबारा एज एड़ी जी लोई नॉर्ड एक अपनी टीम बनाईए और इसके आतंग को खतम करिये और मेरी जो सूचना है वो बिलकुल सही है ऐसा बाइटिंग दे बुलेट में अजरा शर्म की स्वाराज की वजय से इसा हुआ है चुबकि साक्षी महराज और सुर्गी कलियान सिंगी थैं आपके मार्नी कि स्मृपारी लेगी है और यह बात तर चलन में आ गए यह बात हुई पांच करोंड किस पाड़ी थी उस बत पैसे का जिकर तो उसमें उन्होंने नहीं किया है अजयर आशर्मा साम ने अब जो आप जानते हैं उसमें अखवार का ही जोड था ना तो आपके यूट्यूब चैनल थे ना कोई वैसे चैनल थे नून चार पांच चैनल थे न्यूस के तो उसमें जो बातें आती थी वो इसी तरह की बाते आती थी अच्छा इतना क्राइम ग्राफ था उसका लगतार आप लोगों ने मुक्वरी के आधार पर उसको ट्रेज भी किया इतने लंबे वक्त तक पकड़ा क्यों नहीं गया मैंने बताया ना कि एक तो कम संख्या तीन लोगों आपने तीन ही आदमी वो रखता था कोई उसके शुरवात में जो इसके गैंग में रहे हो एक तो आनंद पांडे सुधीर त्रिपाठी और यह बात में जब आनंद पांडे से अलग हो गया तो अनुच सिंग और राजन तिवारी ने ओपरेट नहीं किया यूट कि काम था बिहार में चुब कि राजन तिवारी एसोशीटेट था सूरजभान से तो इन लोगों के मुलाकात जरूर होती होगी लेकिन ऐसे गैंग इनहीं तीन लोगों ने ही काम तो इसलिए एक तो तीन लोग थे ख़बर निकलनी मुश्किल होती दूसरा कि भै इतना हो गया ख़बरों से ही हो तो इसलिए थोड़ी सी मुश्किल हुई हलांकि बहुत दिन यह नहीं चला उसकी कुल अपराज में कुल आई हो उसकी पांची साल लेकिन पांच साल में ही उसने बड़े-बड़े अपराज कर दिये कि आज तक जिक्र हो रहा है कि आज तक इतने साल गया क्यों नहीं प्लिस ने जल्दी उसको पकड़ा तो कई कारण थे मैंने आपको पता एक कारण यह भी था वह बहुत अच्छी गाड़ियों का इस्तमाल करता है हमारे पास महिंद्रा की जीब थी बहुत प्माम कारण थे अथियार अच्छे लोग कम तो यह कारण था तो के देट पैंटिस साल से कम उम्र के ही अजिकारी करमशारी रखेंगे हमें दस टा-टा सुमों की विवस्था की जाए और हमना हमें इस तरीका हमारा लगो इस तरह से कि हम बहुत जो में में स्ट्रीम में जो पुलिस करती है अगर हम वैसा करेंगे तो हमारी खबरें बाहर जाएंगी हम इनेफेक्टिव हो जाएंगे तो वो सब बातें मानीगी और उसका एक टाइम बाउंड प्रोग्राम निकाला गया कि फ़ला तक इसको इस्टेब्रिश कर लिए जैगर पाना तारीख तक इसमें जो भी लोगों को रिख्यूट करना है रिख्यूट कर लिया जाएंग और समय सिर्फ छे मेने का हुम सर्फ चिरफ का गठंड सिर्फ च्छे मेने और टार्गिट सिर्फ एक छिरफेकर रधाश और उसके STF की गठन के बाद पहले नहीं हुआ था वो उसके बाद ये गठन हुआ कि एक यूनिट बनाएगी जो विरभपन के लिए उसमें कई स्टेट की पुलिस को शामिल किया गया बड़ा कोडिनेट डिफार रहा लेकिन उत्तर प्रदेश में एक व्यक्त के लिए एक यूनिट छ लेकिन वो STF जो बनती है उसको लेकर आपके ही अधिकारियों में खीचतानी थी किसी ने कहा कि सब बेकार बेकार चाट कर लिया कर रख दिया है नहीं हमारे अधिकारियों में नहीं थी मैंने लिखा है उसमें कि उस जमाने में अख़बार क्या लिखते थे लेकि टीवी का उतना जूर नहीं था, चार पांच बड़े चैनत था, तो वो अख़वार लिखते थे, कि जिलों से रिजेक्टेट अधिकारियों की फौज है, स्टीफ, अभी तक इन्हें उसकी फोटोग्राफ नहीं मिली है, यह क्या पकड़ लेंगे उसे, यह क्या समाप्त करेंगे उसे इस तरह कि तमाम खबरें अकवारों में निकला करती थे, बड़ा दुख होता था, क्योंकि हम लोग जितना कर सकते थे, बहुती सीमित संसाधनों में उतने अफर्ट हम लोग कर रहे थे, तो फिर आपके पास फोटो कहां से है, जो श्रिपकास की खिस्वारी के पास है, कि जब यह फोटो के लिए बार बार चपने लगा, अधिकारी भी पूछने लगे, कि भई आखिर तुम लोग जो तुमने कहा वो दिया गया, आज तक तुम फोटो नहीं मिली, सब खाली जैसे डाटने का तरीका होता है, कि खाली आप कमरे में से उपरेट कर रहे हैं, फिर मिलेगा, इस तरह की बात हैं, तो फिर यह हुआ, सब लोगों ने बैठके तेहिए कि पहले फोटो ही इसकी निकाली जाए, कहां कहां हो सकती है, एक टीम गोरकपुर में, कहां शादी में था, कहां ब्याह में गया था, कहां दोस्तों की पार्टी में गया था, सब जगह सार लोट्री विवसाई को जो श्री प्रकाश ने मारा लाटू शुरूर पे, लखनव में, तो वो मारा इसलिए कि उसका एक बहनुई, चचेरा बहनुई शायद, वहीं हजरत गन में ही रहता था, और वो भी लोट्री के विवसाई में इंट्रेस्टेट था, श्री प्रकाश विवेक शवास्तो को फोन किया कि मेरा बहनुई है, इस पट्रिकुलर इलाके की एजनसी उसे दे दो, क्योंकि सारा काम विवेक के पास ही था, बड़ा भरी लोट्री हाउस उसने बनाया था, और वहीं से वो, आप जानते हैं, हर राजी की लोट्री हुआ कर लिए उसका, उसके टिकट साते थे, और वो अपने जो उसके लोग हुआ करते थे, जो ठेलों पे, खुम्चों पे, सब लगा के जो बेशते थे, वो उसके सेट थे हर इलाके के लिए, कि ये इनके, इनके, इनके हाँ फरा फरा जाएगी, तो उनही में से किसी जगह के लिए उसने फोन क नहीं देखे नें, हमारे जो आदमी पहले से काम कर रहे हैं, कि हम ये नहीं करेंगे, दो तीन बार कहा और नहीं माना तो फिर इसने का हमारी देंगे, और फिर वे एक्षेवास्ता को मारा गया, बाचीत में ये बात आई कि साभ इसका एक भhnूई भी यहां रहता है, भhn कुमा साब भी थे, सतेन वीर भी थे, और इस्पेक्टर्स थे हमारे अविनाश मिश्रा था, बहुत से लोग थे, सब लोगे पठा हुए और फिर उसको घेरा गया माकान के, घेर के उसमें तलाशी शुरू हुई, उसका जो बहन-बहनोई, जो तथाकती बहन-बहनोई थी वो हमाने में अलबम हर आदमी रखता था, मॉबाइल तो थे नहीं कि सब चीज़े मॉबाइल में रहती थी, अलबम तलाशे गए कि पराने अलबम कहीं हो, छोर गुल हो रहा था, वो चिला रहे थे, पत्ती-पत्नी दोनों, इसी बीच में बगल के कमरे में उसके दो छोटी ब पापा को आप लोग मार रहे हैं, तो यह हुआ कि नहीं मार नहीं रहे हैं, पूंच रहे हैं, कि मामा आये थे क्या, तो उसने का हां आये थे, मामा आये थे, हमारी बढडे पर आये थे, पेटा फोटो है, उनकल फोटो है मारे पास, किताब से निकाल के उसने चार पाच फो फोटो मिल गई है जब उनके बहनुवी बहन बहनुवी नहीं सुना या बच्चियों के मावाप नहीं सुना तो भी भागते आगे उनने पैर पकड़ी कि यह फोटो क्रपा करके मच्छा पियेगा नहीं वो मारते तो उसको डाटा गया कि तुम्हारा साला है तुमको कैसे मार बोले साब वो किसी का साला बनुवी नहीं उसे अगर फोटो देखते ही पता लग जाएगे फोटो कहां से मिली है तो हम लोग मारे जाएंगे आप निशित मानिये हम मारे जाएंगे तो यह वाग चा ठीक हम लोग कोई विवस्ता इसकी करते हैं कि आपको कोई नुकसान नह हो गये हो तो हम ने का सरभी इसका हम तरीका कुछ तरीका कुछ निकालते हैं इस फोटो को सब्सक्राइच अर किसी दूसरी फोटो पेस्ट करते हैं उस जमाने में बॉलीमुड के सितारों के पोस्त कार्ड मिलता था तो वह जहां एस आमें काफिक अपले हैं तो भोब हमश अचानक फोटो देखे तो मन में विचार आया कि किस से मिलती जुद्धी है उससे देखके तो बाकी सब को देखके सुनील शेटी वाली फोटो जिसमें वो डेनिम की शर्ड पहने हुए है वो फोटो देखके लगा कि ये कुछ मैच कर जाएगा तो फोटो उनसे लेली पैसा सब्सक्राइब है और अमर फैक्स है वही हजरत दिन में है आज भी पहले तो उनकी चोटी दुकान थी बहुत बड़ी दुकान हो गए और पहली फोटो कॉपी कलर्ड उनहीं के पास लगनों में किसी के पास नहीं थी उनके पास गए उनसे बताया कि देखे ये है और फिर वहां बैठके उसके हेड को काटके सुनी सिट्री वाले पर फिटके आप आज भी अगर देखिए तो कॉलर के बीच में फंसी हुई सी लगती है और यह लगता है कि यह अलग से जोड़ी है थोड़ा सा हलका सा टेड़ी भी है लेकिन जिसको पता है कि यह कैसे बनी है वो ज अन्का भी निकल वादी और उसकी कॉपी पोस्कार्ट साइस की बनाकर और अरुन कुमास सापको अरुन कुमास साम ने ट्रेस बलाई और अप लोग फोटो फोटो चिल रह थी यह फोटो आ गगई और फोटो बढ़ गई अगले दिन सारे अख़रों में टीवे में सब नाम तो उसका होई गया था, तो सब जगर शिप्रकाशुक्ला की फोटोची और वही एक मात्र फोटो थी, आज तक भी वही एक मात्र फोटो है, बाकी कुछ फोटोग्राफ उसके गाउं से या घर से लोग लाके, वह अभी हाल का डिबलप्मेंट है, पहले तो सिर्फ वही एक फ और जब आरके सिंग की हत्या हुई, तो उनकी जेम में भी फोटो थी, और सम्हाव ये बात हला हो गई, आरके सिंग की जेम में फोटो थी, और मारे गए, उसको पता लग गया था कि फोटो लेके गुमता है, तो चुपचाप लोगों ने फोटो भी अपने पास से हटा दी हमारे ही पुलिस वालों ने, कि ऐसान हो ये पता लग जाए कि हम उसकी फोटो लिए गुम रहे हम ही मारे जाए, ये दहशत का उस समय, ये माहौल था उस जमानी में, बिल्कुल, तो श्री प्रिकास की जो फोटो उसमें गला उसका है, वाकी जाड़ा पुनील सेटी का है, अब आता है, कटो इंद्रापुरा, श्री प्रिकास का एंकाउंटर, वो दिन क्या हुआ था, कैसे आप लोगों काई दिन से वहाँ थे, मैंने इसमें बहुत पूरा डिटेल लिखा है, कि तब तक हम लोगों को हमारे पास तो पैरलल पे सुनने की सुवधा नहीं थी, लिक पीपी सिंग साहब एक दिल्ली पुलिस के अधिकारी थे, और तेवतिया साहब हमारी टीम में थे, उसमें इंस्पेक्टर थे बाद में, लिप्टी एसपी प्रमोटर, बाद में उनकी मिलती भी हो गए, बड़ा जिगरदार अफसर था वो, पीपी सिंग से उन्होंने बात लखनू में इस उवधार नहीं थी, दिल्ली में इस उवधार थी, कि नमर परल्ल लिसनिंग पर सुना जाए, बिल्लकुल शुरुआत ही हुई थी परल्ल लिसनिंग की असर बिलांस की, तो वो नमबर सुने जाने लगे, वो बार बार सिंग बदलता था, फिर आई-म-ई- सारिक को जाना है, तही सितंबर को, उसका टिकट कहां से लिया गया, फिर बातचीत में आया कि 21 को जाना था, और उस दिन ये लोग एरपोर्ट पहुंच नहीं पाये, क्योंकि उसी पकास सो के नहीं उठा, बातचीत हो रही थी, हम लोग रिकॉर्ड कर रहे थे, कि ये कर रखा था, लेकिन वही तीन टिकट, वही तीन लोग टरन अप नहीं हुए, आये नहीं और फिर वो प्लीन चला गया, तो उस पे जोर लगाया गया, फिर एक आया कि साथ इस टिकट को फलान दिन के लिए चेंज करा लो, तो उसके लिए आनंद को अनुष प्रताप सिंग चुकि इस्ट वेस्ट एयर रेजिजिजिन पहरे वो काम कर चुका था, कि उसको इस काम के लिए लगाया गया, हम लोग दिन भर रहे वहां पर, काउंटर के पास वो आया भी, और कब वो काउंटर पर बात करके चला गया, यह पता नहीं चला, क्योंकि हर बार बदल देता कभी-कभी ऐसे सिम या दूसरे सिट से बात कर लेता था यह पर लोग में हमारे पास कॉल आती नहीं थी, तो फिर यह तैंग हुआ कि अब फिर आगे हमने चेंज करा लिए कल फला फलाइट से जाना है, यह तैंग हुआ कि उस फलाइट पर जाने से पहले इसको इंटरसेप करेंगे, वह भीतर कैमरे लगे हुए हैं, वहां अरुंकमा सामने बात की थी, DCP जो एरपोर्ट सेक्योटी के हैं, उन्होंने मना कर दिया, यहां कैमरे अमरे बहुत लगे हैं, यह यहां समरो नहीं है, और VIP मुवमेंट हर समय रहता है, आपको जो कुछ करना है वह पहले कर तो टाइम सेट कर लिया, गारी कौन सी हो सकती है, तीन ही लोग होंगे, यह सब चीजें सेट करके हुए हम लोगों ने महां देखना शुरू किया, कि अब यह यहां से जाएंगे, उस दिन नहीं आया था, नहीं आया खर, अगले दिन फिर जाने की उसकी जब बात हुई, त आड़ी बिल्डर्स के भीहाल में डित हुई, उनको धमका रहा है, वो नंबर ट्रैक हुआ, फिर हुआ फिर यह हुआ पीसी ओ का है, हम लोग सिर्फ देखने के लिए, नवरात चल लहे थे, दूसरा दिन था, सब लोग बुलत थे, यह देखने के लिए कि जहां जिस पीसी लगाने लगा, इस तरह के बाते हैं, किसी भी क्रिमिनल के लिए बराबर हवा में तैरती रहती है, तो कम सकम लेटेस्ट पोजिशन, जब नेक्स दे वो आएगा एरपोर्ट में, तो हमें बिल्कुल पक्की वाली खबर होगी, कि यह इस तरह का है इसमें, इतने बड़े ब बाते हैं, वो भागता गया, फिर जब गाजियाबाद में इंद्रापूरम की तरफ अब लगता तो यह है कि अधि दिली की सलकों का उसे अंधाजा था गाजियाबाद की अधा नहीं था, इंद्रापूरम में ऐसी जगर पर जहां पर आगे रास्ता ही नहीं था, फिर वहा कई बातें इंकाउंटर पर ये भी हुए, कि STF ने दिली एरपोर्ट से ही उठाया फिर उसके बाद इंकाउंटर इंद्रापूरम में था, कहने वाले तो कहेंगे, कौन सब अपराधी है जो इंकाउंटर में मारा गया और सब लोगों ने मान लिया, नहीं सब बड़ी बहा करा नहीं लगा सकते, जिसकी जो मरजी ही, वो कहता है, वो कहता रहेगा, कल भी कह रहा था, आज भी कह रहा था, लेकिन एक आतताई का अंत हुआ था, और जो कुछ भी हुआ था, वो बिलकुल शब्दशह उसी सीक्वेंस में उसे लिखा भी गया, उसकी प्रॉपर F.I.R. है, उसकी मेजिस्टियल जाच हुई है, सब कुछ हुआ है. अच्छा, इस इंकाउंटर से पहले उसका फोन जवाब के पास आया था, आपको भी धंकाया था? हाँ, हाँ, अरे धंकाने का तो उसका को भी किसको नहीं धंकाया, उसने फोन आप से क्या बात हुए था? हमसे व कुंडिली निकाला करता था, कि तुम इतने वजे गय थे, तुमारी बेटी फलाँ स्कूल में जाती है, तुमारा बेटा फलाँ स्कूल में जाता है, और हम भी पीछे पीछे रहते हैं, तब तक हम लोग जानकारी हो गई थी, कि ये ऐसा इमोशनली ब्लैकमेल करता है उसको कि उसको लगता है कि वाकई मेरी पिछे पिछे था मुझे गोली बार देता है, तुमारी जानकारी निकालने का तरीका पुंडिली निकालो, सारे गरह निकालो इसके, और ऐसे लड़कों को लगाता थे जिनके पास कोई रिवालो पिस्टल नहीं है, प्रॉपर उनके पास काकजात हैं कहीं उनका कोई क्रिमेल हिस्टी नहीं है कि मेरा वो पदे स्वच कुण लाला वहा है यह deck अर्छाम फोन कर दिया थियुद को दरा बालैं कर k मेरा इंका sa एलग वसमें यह रिकॉर्डिंक कोई फोन है मिलना निम पर उन भाते थे और लेंड-समें इस सौ रिकॉर्डिंग सो या सवा सो रुपय की, कि आप उसको पैरलल में अपने टेप रिकॉर्ड में जोड़ दीजे, बड़े वाले कैसेट वाले में, और आप बात करते रहें, दोनों तरफ की बातें उसमें, मैंने रिकॉर्ड भी किया था उसको, सभी लोग, यह हिदायत थी कि सब लोग अपने वह वह वाका यह उस गाली में था तो उसी बात को वह कहने के लिए कि तुम ऐसे नहीं मानोगे, दमकी देने वाली बाते हैं और तुम ने उसका इसका अश्रा नहीं नहीं देखा, तुम मेरे नमबर पर फॉन कर रहे हुए, तुमें पता है हम कहा है, या तो तुम टाइम तो हम रुके रहते हैं, आव हो जाए तो दो हाँ तो या फिर तुम जगह पता हो हमा जाएँ गे बैए ऐसा है कि जब उसको हम जानते थी कि या हमारी पूरी टीम जानती थी कि बातों का शेर है और टार्गेट जब यह फिक्स करता है तो जरूर कोई-नुकोई उसमें या तो काल ट्रेस हुई थी नेपाल से की गई गई बात थी नेपाल के पीसियो से और उसमें बच्चे मारे बहुत चोटे थे और इस्पीकर फोन अन करके तब बातचीत करते थे ताकि कोई कन्फुजर दुबारा अगर हम सुने उसको तो तो फिर गाली गलोज हुई वह कोई गाली देगा आपको तो आप भी डिलिएट करेंगे तो जितनी गाली वह दे रहा था उसकी गाली भी दी गई खुब कस के गालियां दी गई फिर उसने बच्चों ने सुना उसको बच्चे उठ गए सहम ड़े डर गए क्या बात हो रही है कैसे बात कर रहे हैं तो यह सब हुआ थ नमबर उसका निकाला गया तो यह तो होता है धंकी तो उसने इसको नहीं दी मैंने एक एक आदमी कर जिक्र किया है किता में बिल्कुल आखरी सवाल से रुप्रकास तो जुड़ा हुआ लाजी तंजन जीवाला मामला क्या था कि तीन महीने वह अस्पताल में भरती हो गए लाजी तंजन साव बहुत जमीन से जोड़ हुए नेता थे लक्नवु में बहुत ही मशुहूर शक्षियत थे दूसरी बात यह थी कि वह सवर्गी अटर भीहरेबाजपेजी के बहुत करीबी थे और नगर विकास मंत्री थे नगर विकास ब्युभाग से यानि नगर निग तो फिर वह अपने पे आ गया है कि मैं शिप्रकाश बुर्लाओं उत्य दिन समय ने कहा है तुमने यह नहीं किया और देखना मैं घुसके मारूंगा तो मैं इतनी से क्यूर्टी रखो गए तो बिचारे शरीफ आदमी उनका ना क्राइम से कोई लेना देना ना कभी उन्हो कोई पैरवी किसा भी एक फारनल लिपोर्ट लगा दोगी कभी उन्होंनों नहीं का था शरीफ आदमी उनको लगा कि पता नहीं और चाप को के जीमसी में भरती हो गए प्राइवेट वार्ड में रहे है तीन-चार वह ने कि कम से कम से बचत रहेगी कि हमको बाहर निकलना ह हमारा बंद हो जाएगा नहीं तो कारकरता है हमारे हमारे वोटर हैं वो किसी शादी में बुलाएंगी किसी उसमें बुलाएंगी हमें जाना पड़ेगा इसलिए बिल्कुल अब आते हैं इस वक्त के मामले पर एक नाम इस वक्त खुब चल रहा है लॉरेंस बिस्णोई देखे, आपने जितना सुना है उतना हमने भी सुना है, दस साल से वो जेल में है यह भी बताया गया है कि उसने कभी जमानत के लिए अपलाई नहीं है, कुछ सिमिलेरिटीज हैं, लेकिन आप लोगों को थोड़ा क्रिमिनल की मानसिक्ता बता होगे, हाँ, ने, कुछ सिमिलेर जो मैं पॉंट आउट करना चाहूंगा उत्तर प्रदीश के परिपेक्ष में, देखे, मुंबई अंडर्वर्ड में क्या हो रहा है यह सब जानते हैं, यह भी जानते हैं कि पिछले 10-15 सालों से मुंबई अंडर्वर्ड का पहले का अंडर्वर्ड की जो एक्टिविटी थ कुछ तो आपस में लड़कट के मर गए, कुछ पुलिस ने मार दिये, और फिर नए नए जो गजट्स, इल्ट्रानिक गजट्स आए उससे अब उनको ट्रैक करना, एकाउंट फार करना बहुत आसान हो गया तो वह एक्टिविटी बंद हो गई थे, दो घटनाएं और में उसका आप आइडी लगाते हैं वो थे और इसी बीच में तीन लोगाय और गोलियों से ने भुन दिया और लाइव सब पूरे देश ने देखा, उनके पास पिस्टल वरामद हुई जिगाना, यह तर्किश पिस्टल है, बहुत महंगी है, बलेक मार्केट में इसकी कीमत जोड़ तर्किश तर्किश पिस्टल एक सब्सक्राइव और उन तीनों की माली हालत जोड़ दीजिए अगर तो भी वो पास लाग से उपर नहीं हैं, सवाल यह है कि जिगाना पिस्टल इनके पास आई पहाद हैं, बड़े-बड़े बदमाशों के पास यहां जिगाना पि क्योंकि एकाथ को छोड़ को जिनका चोड़ी औरी का है बाकी कोई क्रिमिनल इतिहास भी इन तीनों का नहीं है जो पकड़े गए दूसरा दूसरी घटना हुई जीवा संजीब महेशोरी जीवा जिसको कूर्ट में मारा गया है वकील की ड्रेस पहन के एक आदमी आया और जैस और सिपाहियों ने उनको पकड़ लिया और पकड़के बाबा सिद्धी की भी हुआ है गोली मारी हो सकता है भागनी की कोशिश की हो और पकड़े गए उसमें भी बहुत ही अच्छी बोल की पिस्टल है हाला कि मुंबई पुलिस ने अब तक बताया नहीं है कि कौन सी पिस् कोशिश्टल दुमेगजिन तीस पेहंतेस कारतूस यह बरामद हुए आज नहीं तो कल आएगा लेकिन इन्वेस्टिगेशन में कहीं भी बात लॉरेंस विश्णोई तक नहीं पहुंची है यह निवेस्टिगेशन में उसका नाम नहीं कुला है हला सब जगह है आप भी जा आखवार जानता है, TV जानते हैं, पुलिस अधिकारी जानते हैं अब तो सामानी लोग जान गए, कहीं लेकिन अगर जब तक अफिशली इंवेश्टिकेटिटिगेटिए इसको बता नहीं देते हैं, कहां से या तो इसके कॉन्ट्रीरी कुछ बता दें कि नहीं साब इसको फला आद्मी ने दिया था, उन लोगों ने नहीं दिया था, अभी बात समझें, अभी तक जब की इनिवेस्टिक का पा है कि जिस वेपन से आसे हमारे पुलिस की भासaban वह आला कतल कहा से आया कैसे पोँचे किसनेस दिया क्या खरीदा गेया डेजने वाला कौन है यह सब इन्वेस्टिकेशन का पार्ट है लेकिन किसी इन्वेस्टिकेशन में ये सोफिस्टिकेटेड विदेशी पिस्टल्स कैसे आई इसका फूईजी करने हैं बिल्कुल आपको लगता है कि अंडर वर्ड में एक नया डॉन इस्टेबलाइस करने कुशिस की जा रहे हैं अब जो जैसे पहले अंडर वर्ड ने कपजा कर रखा था मुंबई पर वैसे इसके लिए भी मौका हो गया कि अंडर वर्ड पर जो वहां की मार्केट पर और वहां के लोगों पर ये कपजा करें तो ये सिमिलर्टी तो है उसमें बाकी तो एजिंसी हैं वो पताएंगे शाम इस तरह के गैंग्स पर यू पी एति इसने बहुत काम किया है इंडियन मुझाहिदीन का पूरा नेटवर्ग ही यू पी की यिटीएश ने तोड़ा था राजियू सब्रवाल साभ हमारे डी और ये पूरे नेटवर्क को यू पी यह ती एस ने तोड़ा था उस सिल्स इस सिल्सिले में बहुत धेर सारी जानकारियां ATS और स्टेफ में पहले थी अंडर वर्ड के। तमाम लोगों को स्टेफ नहीं मारा था। तो दाउत और आइस आई का भी भी साथ आपको दिखता है। बिल्कुल है उसमें खुला हुआ है। इसे ओपन सिक्रेट कि वो तो उस तो बहुत पहले ही हिंदुस्तान चोड़ के चला गया था फिर उसके बाद दुबई से ऑपरेट करता रहा फिर नाइंटी थी में जब यह मुंबई ब्लास्ट हुए तो उसके बाद वहां से पाकिस्तान चला गया गैंग्स में बहुत तगडी खींस्तान हुई गैंग जो है थार्मी का धार पे दो पार्ट में तिरानवे के मुंबई बिलास्ट के बाद बट गया तो घटना है तो बहुत सी है कोई इसी नहीं है एक दूसरे को मारते रहे बड़े बड़े मर्डर हुए उनके लोगों ने इनके समर्थकों को मारा छोटा राजन और यह लोग जो एक हिंदू इलमेंट अलग हो गया था दाउद के गैंग से जो पहले उनके साथ काम करता था अलग हो गया उन्होंने उनके आदमियों को मारना शुरू किया एक दूसरे को मार के बिलकुल खाली कर दिया था अंडर वर्ड मुबई का अब आते हैं कुछ ऐसे सवालों पर जो हा दबाओ क्या रहा पुलिस पर प्रशासन पर के इनको नहीं चूना है वहीं देखें दबाओ ऐसे हम लोगों के उपर देखें हमारे हां हाई रर्की बहुत स्ट्रॉंग है डी जी पी से शुरू होता है और नीचे सिपाही तक जाता है अब यह कहना मुश्किल है कि किस इस पर यह दबाओ देखा गया लेकिन नब्बे के दशक में जरूर इंटर्फरेंस था इसमें कोई दोराय नहीं अतीक और मुक्तार का भी आतंक वैसा ही ता यह सब उसी काल के उसे काल खंड के सब यह प्राड़क्ट है जितने हैं सब नब्बे के दशक के प्राड़क्ट एक बाटाई है कि कल्यांग सिंग नहीं क्यों सोची पहले भी बन सकती थे जब तक पुलिटकल विल इस्ट्रांग नहो और बनाना बना के उसको एक्टिवेट करना उसको अंजाम तो पहुंचाना तो पुलिटकल विल की बात है यह तो वर्तमान में मानी मुकमंतरी जी है इनकी पुलिटकल विल का सबको पता है कि जिस चीज में जैसे जीरो टॉलनेंस कहा उन्होंने क्राइम और लॉइन और में है तो है नहीं परदाश होता है इसलिए उनकी प्रस्टन साब भी अलग प्रदिशों में की जाती है इसलिए मैं पूछ रहा हूं कि आपने वह अप मिरट में स्सपी रहा है बड़ीर में दिा जी रहा है इनके परियाड में रहा है दिणि को अब वर्तमान में आपको freedom है काम करने की, आपका जो connect है आपके अधिकारियों से वो बना हुआ है, आप अपनी बार freely अपने अधिकारियों को सही है, गलत है, करेंगे, नहीं करेंगे, आप उनको बता सकते हैं, उसका feedback ले सकते हैं, आखरी सवाल, आप STF के founding member रहें, इस वक् अमितावियस का बहुत जिक्र होता है, जब से बहराईश में वो पिस्तल लेकर उठ रहे हैं, तमाम आरोप लगे कि इस तरीके से अगर डराया जाएगा पुलिस की तरफ से, तब तो जनता में खौफ पैदा हो जाएगा, पुलिस पर विश्वास नहीं रहेगा, पिस्तल जाएगा पुलिस तो होना चाहिएगा, पुलिस पफाइर हो रहे हैं, तो यह ख़फ दिखाना भी पड़ेगा, बताना भी पड़ेगा, हमें नहीं लगता होनों नहीं कुछ गलत किया और अगर सरकार ने आपको कोई शस्त्र दिया हुआ है, तो वो शोपीस नहीं है, सामन से गोली चल लही हो, पथर चल लहा हो, जवाब नहीं देगा कोई, अपनी आतमरक्षा नहीं करे गा, बिल्कुल किया जो उन्हीं किया, बिल्कुल सही किया, अब ये बताईए सबसे पहले सा रेटायर्मेंट हो गया, आपने सुरुवात में बता दिया का लाइफ चल रहे ह जैसे शारी रिक्वया है, मैं वर्किंग करता हूं, जीसे कहते हैं थोड़ा सा समय का अपना सथुभीयोग करिये, खाना खाईए समय से हमारे कहने का थोड़ा सा जीवन को नियमीत कर लिजे, और जो कहते हैं एक्स्ट्रा फैट को बिल्कुल फिट रहेंगे, अज की पिधी है उससे भागशाली तो कोई पिधी नहीं हो सकती है। ये इंटरनेट के जमाने में पैदा हूए। सारे संसाधनों के जमाने में पैदा हूए। ये मोबाइल के जमाने में पैदा हूए। इनकी पूरी पढ़ाई अगर ये चाहें तो मोबाइल पर हो सकती है। तो इ देने के लिए और बहुत अच्छे से समझाने के लिए उन बातों का जो कि हम केवल पढ़ते और सुनते आये थे आज उन से सुना जिन्होंने देखा बहुत करीब से हाँ एक सवाल और चुट रहा था जब इनकाउंटर हुआ स्रिप्रकास का उसने कुछ कहा था कुछ बोला था उस वक्त कितनी दूर से हुआ था नहीं वह भाग रहा था हम लोग भी भाग रहे थे फायर करता जा रहा था हम लोग भी फायर कर रहे था ऐसा कुछ बोलने वाली बात ऐसा कुछ नहीं ठीक है तो बहुत-बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए और उमीद करेंगे कि दर्शकों को ये बात्षीत पसंद आएगी बाकी वर्चस किताब आप मंगवा लीजे बाय राजेस पांडे तो जाकर किताब मंगवा कर आप पढ़ सकते हैं और ये इंटर्व्यू देखने के बाद आपकी राय क्या है कमेंट में चुरूर बता ये सर का यूटूब चन कैसी लहीं कमेंट में बनी राजरूर बताएं और बने रहें हमारे साथ नमस्कार